हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope कि आप अच्छे होंगे और KVS TGT WE की प्रिपरेशन आपकी अच्छी चल रही होगी। देखिए, जो हम लोग previous year question paper की सीरीज स्टार्ट किए थे तो उसमें हम लोग 2017 का पेपर इस समय डिस्कस कर रहे हैं, राइट। और 2018 का पेपर मैंने एक्सप्लेन कर दिया है पूरे डिटेल में, तो आप उसको प्लेलिस्ट में जा करके देख सकते हो। आज हमारा जो 2017 का पेपर है उसका पार्ट 6 है और ये हमारा आखिरी एपिसोड रहने वाला है, इसमें हम लोग इसको पूरा कर लेंगे। तो चलिए फिर इंट्रो में टाइम बर्बाद ना करते हुए हम लोग सीधे मुद्दे की बात करते हैं और आ जाते हैं इस सेशन के पहले क्वेश्चन पे। अब तक हम लोग 80 क्वेश्चन कर चुके हैं, आज हमारा एट्टी फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पर है कुछ इस तरीके से है। Sinusoidal AC has a frequency of 50 hertz and a peak value of 20 ampere starting from 0. How long will it take the current to reach 10 ampere for the first time? तो देखिए काफ़ी क्वेश्चन इजी है ये, आप लोग ऐसे क्वेश्चंस काफ़ी कर भी चुके होंगे। तो इसमें करना क्या हमको, ये हमारे पास एक साइनोसॉइडल हमारा एसी सर्किट है और उसमें हमको ये पीक वैल्यू गिवन है 20 एम्पियर, राइट। अब यहाँ पे हमसे पूछा जा रहा है कि स्टार्टिंग फ्रॉम जीरो, जीरो से स्टार्टिंग होने पे how long will it take the current to reach 10 ampere for the first time. तो अगर ये 20 एम्पियर यहाँ पे कहीं है तो ऑब्वियसली जो 10 एम्पियर होगा वो यहाँ पे कहीं होगा, राइट। तो उस 10 एम्पियर तक पहुँचने के लिए यहाँ पे टाइम कितना लगेगा वो हमको बताना है। देखिए 10 एम्पियर पे तो यहाँ पे भी पहुँच सकता है, क्योंकि यहाँ पे जाएगा तो यहाँ पे भी जो वैल्यू होगी इस करंट की एम्पलीट्यूड की वो 10 एम्पियर होगी। तो वो बोला है फॉर द फर्स्ट टाइम, मतलब यहाँ पे ऐसे ही साइकिल में कई जगह पे ये टेन टेन आएगा, बट हमको जो पहली बार पहुँचेगा 10 पे वहाँ पे वैल्यू पता करना है। तो करना क्या है, इसका हमको इक्वेशन लिख देना है पहले 20 साइन ऑफ ओमेगा टी, इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पे आप ओमेगा टी की वैल्यू अगर जीरो रखते हो तो साइन जीरो जीरो होता है, और यहाँ पे पाई है तो साइन पाई जीरो होता है, टू पाई पे भी जीरो होता है, इवन यहाँ पे पाई बाई टू है क्योंकि जीरो और पाई के बीच में यहाँ पे पाई बाई टू है, तो पाई बाई टू पे यदि आप वैल्यू चेक करोगे तो ये वन आएगा साइन पाई बाई टू, और वन आएगा तो ट्वेंटी का मल्टीप्लाई करोगे तो ये पीक पे ट्वेंटी आ जाएगा। तो ये इक्वेशन एकदम परफेक्ट है। अब इसी को आपको टेन के इक्वल करना है, कब ये टेन देगा, किस वैल्यू पे, राइट, टाइम के किस वैल्यू पे। तो अब तो काफ़ी ईजी हो गया है, आप आराम से कर सकते हो। साइन ऑफ ओमेगा टी को हम लोग अब टेन बाई ट्वेंटी कर देंगे और यहाँ पे हम लोग सीधा ओमेगा टी अब लिख सकते हैं। ओमेगा टी साइन को हम लोग ऐसे अब साइन इनवर्स इस साइड लाने पे कर सकते हैं और ये टेन बाई ट्वेंटी हो जाएगा। हमको पता है ये वन बाई टू है, तो sine of one by two किसका होता है, ये पाई बाई सिक्स का, क्योंकि थर्टी डिग्री का होता है। तो टी की वैल्यू अब आपकी यहाँ से आ जाएगी pi by six divided by omega. Omega की वैल्यू आपको पता है कितना होता है, टू पाई एफ। तो यहाँ पे आपको pi by six two pi F two pi into F, F की वैल्यू फिफ्टी हर्ट्स है, तो यहाँ पे फिफ्टी हर्ट्स रख दोगे आप तो ये हंड्रेड पाई हो जाएगा, और हंड्रेड पाई जो है यहाँ पे हंड्रेड सिक्स से मल्टीप्लाई होकर के कितना हो जाएगा, और पाई से पाई कट जाएगा, तो one by six hundred seconds इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो second option will be the correct answer for this question. I hope कि आपको समझ में आया होगा। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। जो अगला क्वेश्चन हमारा है 82 नंबर का वो ये है कि two capacitors of 15 microfarad and 30 microfarad are connected in series. The circuit current when this combination is connected across 50 hertz 200 volt supply mains is. तो इस क्वेश्चन में भी हमको पूछा गया है द सर्किट करंट, करंट कितना होगा when this combination is connected to 50 hertz 200 volt supply. तो करंट यदि आपको निकालना है तो आपको पता है कि I is equals to क्या होता है, सिंपली we by Z होता है। इम्पीडेंस यहाँ पे, जहाँ पे जेड क्या है, इम्पीडेंस है, लेकिन यहाँ पे तो हमको प्योर, अ, यहाँ पे क्या है, कनेक्टेड थ्रू है, यहाँ पे कैपेसिटर है, तो कैपेसिटर का मतलब यहाँ पे हमको कैपेसिटिव रिएक्टेंस देखना है और कुछ तो है नहीं, तो we by x सी हो गया। अब यहाँ पे we upon x सी को हम लोग लिख सकते हैं one upon omega C, right. अब वन अपान ओमेगा सी यदि हम लोग इसको लिख दें तो वी की वैल्यू हमको पता है 200 वोल्ट है, one upon omega C, one upon omega की वैल्यू यहाँ पे कितनी हो जाएगी, देखिए 50 हर्ट्ज अगेन है तो टू पाई एफ, इसका मतलब ये 100 पाई हो जाएगा, राइट। टू पाई एफ से ये 100 पाई हो जाएगा। अब यहाँ पे हमको क्या चाहिए, सी की वैल्यू। सी की वैल्यू हम लोग कहाँ से फाइंड कर सकते हैं, ये देखिए कैपेसिटर्स 50 माइक्रोफैराड और 30 माइक्रोफैराड सीरीज में कनेक्टेड हैं, तो जैसे हम लोग रेजिस्टेंस में पैरेलल सॉल्व करते हैं वैसे ही कैपेसिटर में सीरीज सॉल्व कर देंगे, तो ये हमारा 15 प्लस 30 हो जाएगा, ये हमारा सी इक्विवेलेंट आ जाएगा, जो कि हो जाएगा हमारा सिंपली पंद्रह तिया पैंतालीस चार सौ पचास और यहाँ पे 45, इससे आपको सीधा सीधा 10 मिल गया, तो यहाँ पे हो गया ये 10 और माइक्रोफैराड में है तो into ten to the power minus six. अब जब आप इसको इस पूरी वैल्यू को 1 बाई में है तो ऊपर ले जाओगे तो कितना हो जाएगा, two hundred into hundred into pi into ten into ten to the power minus six. तो टोटल यहाँ पे कितने जीरो हैं, 1 2 3 4 5, इससे इन 6 में से 5 तो कट जाएंगे, एक रह जाएगा तो वो आ जाएगा इसके साथ, तो ये हो जाएगा टू इंटू पाई, ये एक ten to the power minus one रह गया, वो नीचे आएगा तो 10 हो जाएगा, यानी कि फाइव पाई बाई फाइव आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप सॉल्व करके देख लेना, first option will be the correct for this question. I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। देखिए काफ़ी मतलब क्वेश्चन अच्छे अच्छे भी हैं जो न्यूमेरिकल हैं और काफ़ी ईजी हैं। आप लोगों को क्या होता है कि कम टाइम में काफ़ी कुछ चाहिए होता है तो आप एक्सप्लेनेशन को पसंद नहीं करते हो, बट आपको देखना चाहिए। चलिए देखते हैं, अ, अपना अगला क्वेश्चन 83 नंबर का है। A sinusoidal voltage V T is equals to 100 sine 1000 T is applied a pure capacitor of 100 microfarad, the power is given by. यहाँ पे हमसे पूछा गया है पावर कितना होगा। तो देखिए अगर प्योर कैपेसिटर की बात करें तो मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है कि जो एवरेज पावर होता है प्योर कैपेसिटर के थ्रू वो जीरो होता है, लेकिन यहाँ पे आपको इंस्टेंटेनियस पावर की बात की गई है, जैसा कि आप ऑप्शंस में भी देख सकते हो। तो इंस्टेंटेनियस पावर हम लोग कैसे निकालेंगे, देखिए, अ, यहाँ पे अगर हमको इंस्टेंटेनियस पावर निकालना है तो वो हो जाएगा V T into I T, right, V T into I of T. देखिए राइटिंग काफ़ी बेकार है क्योंकि इस पर ठीक से पेन चल नहीं रही है, तो उसके लिए सॉरी। अ, अब यहाँ पे हम लोग वी टी निकाल लेते हैं। वी टी हमका हमारा दिया गया है 100 sine 1000 T. I T, I T क्या होगा यहाँ पे, I T is equals to हो जाएगा, देखिए कैपेसिटर का केस है, प्योर कैपेसिटर, तो I C T is equals to क्या होता है, C D V C T by D T, right. अब यहाँ पे हमको सिंपली सी की वैल्यू पुट कर देनी है जो कि 100 माइक्रोफैराड है, तो 100 microfarad 100 into ten to the power minus six हो गया, into, uh, D by D T.
अब यहाँ पे ब्रैकेट में हम लिख देंगे hundred sine of thousand t, hundred sine of one thousand t. अब आप इसको डिफ्रेंशिएट करना तो जानते ही होंगे, यहाँ पे हो गया one hundred into ten to the power minus six, ये वन थाउजेंड बाहर आ जाता है वन थाउजेंड, और ये हंड्रेड तो पहले से ही है, तो वन हंड्रेड इंटू यहाँ पे हो जाएगा आपका साइन का क्या हो जाएगा कॉस, और ये हो जाएगा वन थाउजेंड टी। ओके, अब यहाँ से आप देख सकते हो कि दो जीरो पाँच और एक छः, छः जीरो कट गए, अभी भी दस बचा हुआ है, तो टेन इससे पूरा कट जाएगा। अब टेन ये कॉस है, right, cos one thousand t, right. अब ये हमारा इतना आ गया, तो हमारे पास वोल्टेज गिवन है, अब हमको सीधा यहाँ पे पुट कर देना है वैल्यू। जैसे ही आप पुट करोगे तो आप देखोगे ये हंड्रेड और ये टेन मिलकर के कितना हो जाएगा, वन थाउजेंड हो जाएगा। मैं आपको यहाँ कहीं पे दिखा देता हूँ। तो ये हो गया आपका वन थाउजेंड, वन थाउजेंड को मैं ऐसे लिखना चाहता हूँ फाइव हंड्रेड इंटू टू। उसके पीछे का रीज़न ये है कि अब हम इसका जब मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ये साइन वन थाउजेंड टी और ये कॉस वन थाउजेंड टी का मल्टीप्लाई कर देते हैं, sine one thousand t into cos one thousand t. तो आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे two sine theta cos theta का फार्मूला अब यहाँ पे बन जाएगा, तो इससे ये हो जाएगा का, साइन टू थीटा। तो यहाँ पे हो गया साइन टू थीटा का मतलब ये थीटा वन थाउजेंड टी है तो टू थाउजेंड टी हो जाएगा, और यहाँ पे आपका फाइव हंड्रेड पहले से ही है। तो ये आपका टोटल आ गया पावर, इंस्टेंटेनियस पावर, जो कि five hundred sine two thousand t है। तो आपके पहला ऑप्शन इससे मैच कर रहा है, तो फर्स्ट ऑप्शन जो होगा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा for this question. I hope कि आपको समझ में आया होगा। बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है हमारा 84 नंबर का, a hundred microfarad coil has a Q value of 200 at 2 megahertz. The effective resistance of the coil is. Again हमको यहाँ पे इफेक्टिव रेजिस्टेंस पूछा है, तो यहाँ पे जो जो चीज़ें हमको गिवन है जैसे क्वालिटी फैक्टर, तो हमको पता है क्वालिटी फैक्टर क्या होता है, ओमेगा अपान बैंडविड्थ होता है। देखिए अगर हमको यहाँ पे बैंडविड्थ की बात करें तो ओमेगा तो हमको पता है two pi F divided by bandwidth कितना हो जाएगा, यहाँ पे बैंडविड्थ हमारा होता है वन अपान टाइम कांस्टेंट। और ये देखिए माइक्रो हेनरी कॉयल है, हेनरी का मतलब ये इंडक्टर है, इंडक्टर का मतलब कि ये आर एल सर्किट है और आर एल सर्किट का टाइम कांस्टेंट होता है एल बाई आर. तो वन अपान टाइम कांस्टेंट होता है आपका, अ, बैंडविड्थ, तो वन अपान जब एल बाई आर आप करोगे तो ये ऊपर चला जाएगा तो आर बाई एल हो जाएगा। तो ये आपकी बैंडविड्थ आ गई। अब बैंडविड्थ में हमको आर बाई एल रख देना है, राइट। तो हमको यही आर तो निकालना है, तो इस एल को ऊपर लेके चले जाते हैं और क्वालिटी फैक्टर हमको गिवन है two hundred, two hundred is equals to two pi into F, F कितना है हमारा, फिफ, सॉरी एफ यहाँ पे कितना है टू मेगा हर्ट्स, तो two into ten to the power six हो जाएगा। और एल की वैल्यू हमको गिवन है हंड्रेड माइक्रो हेनरी, तो ये हंड्रेड हो गया into ten to the power minus six हो गया माइक्रो हेनरी, और नीचे आपका आर हो गया। तो अब आर फाइंड करना है, आर को हम इस साइड टू हंड्रेड को इस साइड लेके चले आए, तो आर इज इक्वल्स टू सीधा सीधा आ जाएगा two pi सीधा 200 को आप यहाँ कर लो और इस आर को यहाँ कर दो। देखिए hundred into two, two hundred, two hundred से 200 कट जाएगा, ten to the power minus six, ten to the power minus six से कट जाएगा, बचा आपके पास सीधा सीधा 2 पाई। सो 2 पाई इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है 85 नंबर का, at half power point of a resonance curve the current is. यहाँ पे हमसे करंट पूछा गया है, अ, half power point of a resonance. तो देखिए, अ, कैसे बनाएंगे हम लोग, अगर हम लोग करंट वर्सेस, अ, फ्रीक्वेंसी बनाते हैं डायग्राम तो कुछ ऐसे बनता है। चूँकि जो इम्पीडेंस होता है मिनिमम होता है रेजोनेंस पे, क्योंकि वहाँ पे हमको रेजिस्टेंस की वैल्यू केवल नजर आती है, तो ऑब्वियसली जो करंट होगी वो मैक्सिमम हो जाएगी, अ, रेजोनेंस पे। तो कुछ ऐसा आपका बनेगा डायग्राम, राइट। यहाँ पे मैक्सिमम होता है और ये हमारा करंट यहाँ पे दिखा दिया हमने I max, ये हम करंट और फ्रीक्वेंसी के उसमें रिस्पेक्ट में बना रहे हैं। तो यहाँ पे अगर मैक्सिमम करंट है तो पावर भी यहाँ पे क्या होती है, मैक्स होगी, क्योंकि I R M S का स्क्वायर इंटू are होता है करंट, तो पावर भी मैक्सिमम होगा। तो अगर हमको हाफ पावर चाहिए तो पी मैक्स बाई टू अगर हम लोग चाहते हैं तो आप देखोगे कि वो आई की आपकी वैल्यू यहाँ कहीं पे, जो कि इसकी वैल्यू होगी करंट की I max by root two. इस करंट पे आप चेक करके देख भी सकते हो, तो जो भी पावर आपकी यहाँ पे आ रही थी उसकी अब आधी हो जाएगी, राइट। आपको एग्जाम्पल लेके देख भी सकते हो। तो कितनी यहाँ पे हमको ज़रूरत पड़ रही है, I by means one by root two of I max, और वन बाई रूट टू कितना होता है, zero point seven zero seven of I max. तो इस वैल्यू पे जो आपकी पावर होगी वो हाफ हो जाएगी। तो थर्ड ऑप्शन इससे मैच कर रहा है कि point seven zero seven times of the maximum current, half power point मिल जाएगा वहाँ पे हमको, राइट। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। थर्ड ऑप्शन इसका क्या हो गया, करेक्ट हो गया। अगला जो क्वेश्चन है हमारा 86 नंबर का, higher the quality factor Q of a resonant circuit. तो ऑप्शंस हैं broader its pass band, narrower its pass band, greater its bandwidth, sharper its resonance. तो higher the quality factor Q पे क्या होता है, क्वालिटी फैक्टर हमको जितना ही हाई चाहिए तो कैसे हम लोग बनाए। देखिए जो आपका ये इतना आपका हम क्वालिटी फैक्टर के रिस्पेक्ट में बोल रहे हैं, क्वालिटी फैक्टर अगर यहाँ पे फ्रीक्वेंसी है, राइट, तो क्वालिटी फैक्टर ये जितना ही हमारा शार्प होगा उतना ही बेटर होगा, क्योंकि हम नहीं चाहते हैं कि हमारे एरिया में कोई और भी सिग्नल्स आए। ऐसे अगर होता मान लीजिए ऐसे, राइट, न, अ, मतलब हम लोग ऐसे कर सकते हैं कि ब्रॉडर हो थोड़ा, नैरोवर ना हो, तो इसमें काफ़ी सारे और डिस्टर्बेंस आएंगी। तो जितना ही क्वालिटी फैक्टर अच्छा होता है उतना ही आपका, अ, जो फ्रीक्वेंसी रेंज यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि अदर फ्रीक्वेंसीज में आकर डिस्टर्ब नहीं करती हैं। जैसे रेडियो वेडियो में आप लोग सुनते हो तो वहाँ पे उनकी क्वालिटी फैक्टर इतनी अच्छी खासी होती है कि जैसे ही आप यहाँ पे आते हो तो उन्हीं की केवल आवाज़ सुनाई देती है, इधर उधर की आवाज़ नहीं सुनाई देती है, राइट। तो क्वालिटी फैक्टर हमारा एकदम शार्पर होना चाहिए, ठीक, एट रिजोनेंस पे। तो यहाँ पे इसका जो फोर्थ ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाना चाहिए, शार्पर एट इट्स रिजोनेंस होना चाहिए था, राइट। तो sharper at its, at its resonance will be the correct for this question.
बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, time constant of an R L circuit is given by, ये तो काफ़ी बच्चों वाला क्वेश्चन हो गया। R L R L circuit का जो टाइम कांस्टेंट होता है एल बाई आर होता है, तो second option will be the correct. बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, in a one time constant current through a series R L circuit rises nearly. तो यहाँ पे देखिए करंट की बात चल रही है कि करंट कितना राइज करता है नियरली, तो वो सिंपली ऐसे राइज करेगा, तो स्टेडी स्टेट तक जाते जाते अगर हम बात करें स्टेडी स्टेट इसकी क्या है, मैक्स वैल्यू है, राइट। तो मैक्स वैल्यू की वो कितनी परसेंट, तो 63% ऑफ इट्स स्टेडी स्टेट, ये मतलब स्टेडी स्टेट वैल्यू की यहाँ पे कहीं 63% आएगा, तो उसी को हम लोग बोलते हैं one time constant, right, time constant जो कि एल बाई आर होता है आर एल सर्किट के लिए। और ये होता कैसे एक्चुअली मैंने आपको बता भी रखा है कि जैसे अगर आपको I T निकालना है तो ये I infinity plus I zero, ज़्यादा बताने में तो आपको बोर होने लगता है, आप भाग जाते हो छोड़ के, बट देखिए यहाँ पे e to the power minus T by tau होता है। अब यहाँ पे देखिए आई जीरो तो हमारा जीरो है, इन्फिनिटी पे हमारा क्या है, I max है, तो I max यहाँ पे हो गया इन्फिनिटी के जहाँ पे प्लस आई जीरो जीरो हो गया, राइट। और यहाँ पे क्या है, माइनस आई इन्फिनिटी, तो प्लस और माइनस माइनस हो जाएगा, यहाँ पे आई इन्फिनिटी I max हो जाएगा, आई इन्फिनिटी पे मैक्स ही हो जा रहा है ना I max, और यहाँ पे ई टू दी पावर कितना है, माइनस टी बाई टाउ, तो इससे क्या होगा कि I max common हो जाएगा और ये one minus e to the power minus T by tau हो जाएगा। अब हमको वन टाइम कांस्टेंट पे यदि हम लोग देखें तो टाउ टी की वैल्यू टाउ पुट कर देंगे तो ये e to the power minus one हो जाएगा, राइट। अब वन माइनस अगर e to the power minus one करोगे तो आप देखोगे कि ये पॉइंट सिक्स थ्री सेवन आएगा, जो कि इतने टाइम्स ऑफ I max हो जाएगा, इसलिए sixty three percent of its final या स्टेडी स्टेट वैल्यू इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है, the time during which capacitor charging current becomes 37% of its initial value is called time constant of n। तो 37% तो ये किसका हो जाता है, आरसी सर्किट का। देखिए ये भी सिंपल सा, यहाँ पे क्या है कि चार्जिंग जो करंट है यहाँ पे डिक्रीज होने की बात हो रही है, ये होते होते जब जीरो हो जाती है तो कितना परसेंट होती है, तो 37% of its initial value. Initial मान लेते हैं अगर 100 है तो जब ये केवल 37% बचेगा यहाँ पे, केवल 37%, मतलब एक तरह से करो अगर 100 एम्पियर करंट है तो 37 एम्पियर ही करंट यहाँ पे बची रह जाती है, तो उस टाइम पे हम लोग देखते हैं कि इसका पहला टाइम कांस्टेंट मिलता है, राइट, पहला टाइम कांस्टेंट। तो ये आरसी सर्किट का होता है, ठीक है, इसका जो टाइम कांस्टेंट होता है आरसी ही होता है, टाइम कांस्टेंट आरसी। और ये भी बिल्कुल वैसे ही जैसे मैंने पिछले में बताया, आप वैसे ही वैल्यूज़ को पुट करोगे तो यहाँ पे जो आई इन्फिनिटी होगा वो 100 होगा, राइट, 100 या फिर कह सकते हो I max ही मान लोगे आप, I max ये इनिशियल वैल्यू होगा, राइट। तो आपका जो इन्फिनिटी वाला टर्म है, जैसे यहाँ पे आई इन्फिनिटी प्लस यहाँ पे ब्रैकेट में I infinity minus I zero e to the power minus t by tau, ये हमारा I T होता है, किसी भी ये, अ, चार्जिंग करंट के लिए इक्वेशन होता है, राइट। अब यहाँ पे हम लोग इन्फिनिटी देख रहे हैं क्या हो जा रहा है, जाते जाते इन्फिनिटी पे जीरो हो जा रहा है, तो हम लोग जीरो पुट कर देंगे, राइट। यहाँ पे हम लोग क्या कर देंगे, बस एक सेकेंड, यहाँ पे हम लोग जीरो पुट कर देंगे आई इन्फिनिटी की value plus again I infinity क्या हो जाएगा जीरो माइनस यहाँ पे आई जीरो क्या हो जाएगा, यहाँ पे जीरो होगा और यहाँ पे इन्फिनिटी, तो ये हमारा आई जीरो कितना हो जाएगा, देखिए I max या केवल आप आई कह लो, और ये जीरो हो जाएगा, e to the power minus t by tau हो जाएगा। यही हमारा इक्वेशन है I T का। अब यहाँ से आप देख सकते हो I into e to the power minus t by tau हो जाएगा, और यहाँ से अगर टी की वैल्यू हम टाउ कर दें वन टाइम कांस्टेंट, तो ये I into e to the power minus one हो जाएगा, और e to the power minus one की वैल्यू आप देखोगे कैलकुलेटर में तो वो पॉइंट थ्री सेवन आएगा, राइट, पॉइंट थ्री सेवन। इस वजह से ये thirty seven percent of its initial value हो जाती है। ये इनिशियल वैल्यू आप देख सकते हो कि इनिशियल वैल्यू यहाँ पे है, जो कि यहाँ पे आई आई कर दो यहाँ पे इनिशियल वैल्यू। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा कि कैसे टाइम कांस्टेंट हम लोग देखते हैं, पहला टाइम कांस्टेंट, दूसरा टाइम कांस्टेंट, राइट। बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है, the process of selecting a desired frequency out of a complex wave is called. तो कॉम्प्लेक्स वेव में से अगर हमको डिजायर्ड फ्रीक्वेंसी चाहिए तो उसके, उसके सेलेक्ट करने के प्रोसेस को हम लोग ट्यूनिंग बोलते हैं सिंपली, राइट। ट्यूनिंग करते हैं हम लोग ताकि किस फ्रीक्वेंसी पे हमको जो भी हमको चाहिए होता है, जैसे रेजोनेंस चाहिए होगा तो उसके लिए ट्यूनिंग करते हैं, तो सिंपली हम लोग इसको ट्यूनिंग बोलते हैं। बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है, the function of a tuning capacitor to select the desired signal out of many available, to reject all undesired signal and to increase the voltage of the desired signal are called. तो अगेन ये भी वही क्वेश्चन है हमारा कि function of tuning circuit is to select desired signal out of many available, to reject all undesired signal and to increase the voltage of a desired signal are called. तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सिंपली ट्यूनिंग बोलते हैं, राइट। लेकिन आप देख सकते हो कि इसमें मॉडुलेशन सेंसिटिविटी, फिडिलिटी, सेंसिटिविटी सब कुछ है, तो इस वजह से कोई ऑप्शन मैच नहीं करना चाहिए, ट्यूनिंग सही होना चाहिए। तो I think इसका नन ऑफ these क्या हो जाना चाहिए, सही हो जाना चाहिए, क्योंकि इसको हम लोग ट्यूनिंग बोलते हैं सेलेक्ट करने को, राइट। कि हमको जो डिज़ायर्ड चाहिए होता है, डिज़ायर्ड फ्रिक्वेंसी चाहिए होती है, क्योंकि सेंसिटिविटी सेलेक्टिविटी इसका मैं आपको, अ, प्रोवाइड कर दूंगा। अभी देखिए काफ़ी कम टाइम होने की वजह से मैं आपको पूरा एक्सप्लेन यहाँ पे नहीं कर पा रहा हूँ, क्योंकि काफ़ी लंबा वीडियो होता जा रहा है और आपके लिए काफ़ी बोरियस होता जाएगा। तो ट्यूनिंग उसको कहते हैं, सिंपली आप ये समझ लो, राइट। तो नन ऑफ these इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है, in a parallel R L C circuit if R L and C are doubled then bandwidth of the circuit will. यहाँ पे बैंडविड्थ हमको चाहिए, बैंडविड्थ।
और बैंडविड्थ हमको पता है series R L circuit, R L C circuit है, तो L by sorry one by time constant होता है, तो ये one by L by R हो जाएगा टाइम कांस्टेंट, तो एल बाई आर होता है तो ये आर बाई एल हो जाएगा। अब यहाँ पे बोला जा रहा है कि if R L and C are doubled then the bandwidth will be, तो सब कुछ डबल कर दो, यहाँ पे टू कर दो, यहाँ पे भी टू कर दो, टू टाइम्स, तो ये टू टू कट जाएगा, तो मतलब उतना ही रह जाएगा आर बाई एल, तो रिमेन सेम इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ जाते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, the maximum number of electrons in N cell can have, तो के एल एम और एन टोटल चार सेल होते हैं, जिसमें टू होता है और कितना होता है टू के बाद टू एट एटीन और थर्टी टू होता है ऐसे, right, one S two two S two आप करते जाते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि कितना होता है, एम में एटीन होता है, एन में थर्टी टू, एन पूछा है तो एन का थर्टी टू हो जाएगा। बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है the number of electrons in M shell of germanium is, तो जर्मेनियम में कितना हो जाएगा, थर्टी टू होता है, तो हो जाएगा दो आठ दस, राइट, दस और अट्ठारह दस अट्ठाईस चार बत्तीस, इतना होता है आपका। तो के हो गया, ये एल हो गया, ये एम हो गया। एम में पूछा है एम सेल में, तो एम सेल में कितना होता है, अट्ठारह होता है, राइट। तो ये काफ़ी केमिस्ट्री के क्वेश्चन है एक तरह से, मटेरियल साइंस के इजी इजी क्वेश्चन। आगे बढ़ जाते हैं। अगला जो क्वेश्चन है ninety fifth question, the current in the intrinsic semiconductor is mainly due to. Intrinsic semiconductor का मतलब होता है प्योर सेमीकंडक्टर। प्योर सेमीकंडक्टर, अब प्योर सेमीकंडक्टर में कैसे होता है भाई, करंट कैसे फ्लो होता है, इज मेनली ड्यू टू, तो इसको आप लोग को क्या करना पड़ेगा, थर्मली इसको आपको एजिटेट करना पड़ेगा। तो थर्मली जनरेटेड इलेक्ट्रॉन्स की वजह से फ्लो होता है क्योंकि ये प्योर होता है, राइट। अगर हम इसमें इम्प्योरिटी ऐड करते हैं तब कहीं जा करके हम लोग इसमें सिंपली वो प्रोसेस देख सकते थे जिसमें इलेक्ट्रॉन्स होल होल्स इलेक्ट्रॉन्स की तरफ अट्रैक्ट होने लगते हैं, लेकिन अगर प्योर हैं तो हमको थर्मली क्या करना पड़ेगा, एजिटेट करना पड़ेगा, जिससे इलेक्ट्रॉन्स जनरेट होंगे और करंट का फ्लो होगा। ओके, तो सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, करेक्ट हो जाएगा। बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है, in the P N junction the barrier voltage, option हैं decreases with increase in temperature, increases with increase in temperature, decreases with decrease in temperature, is independent of temperature. तो पी एन जंक्शन है, जो बैरियर वोल्टेज होता है, अगर वहाँ पे आप क्या करोगे, टेम्परेचर को इंक्रीज जितना ही करोगे तो उतना ही कम वोल्टेज पे ये क्या हो जाएगा, उतने ही कम वोल्टेज पे ये, जैसे अगर 0.7 पे ये क्या हो रहा है आपका बैरियर वोल्टेज, मतलब ब्रेकडाउन हो रहा है, ब्रेकडाउन वोल्टेज, तो वो कम वोल्ट पे होगा। तो इसका मतलब कि आप क्या करोगे, बैरियर वोल्टेज होता है डिक्रीज होता है विथ इंक्रीज इन टेम्परेचर, तो जितना टेम्परेचर बढ़ाओगे उतना ही ये क्या होगा, डिक्रीज होगा, पॉइंट सेवन से पॉइंट फाइव से पॉइंट फोर ऐसे आता चला जाएगा। अब बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है हमारा नाइन्टी सेवन्थ नंबर का, if the temperature increases by ten degree centigrade the P N junction barrier voltage is. देखिए अभी एक क्वेश्चन आया हुआ था जिसमें हम लोग क्या कर रहे थे, टेम्परेचर को अगर टेन डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ा रहे थे तो जो उसका रिवर्स सेचुरेशन करंट था, ठीक है, रिवर्स सेचुरेशन करंट वो क्या हो रहा था, टू टाइम्स हो जा रहा था, डबल हो जा रहा था, राइट। तो टू टाइम्स हो जा रहा था पर टेन डिग्री सेंटीग्रेड। लेकिन यहाँ पे हमको बैरियर वोल्टेज पूछा है कि ये कितना होगा, तो ये ऑब्वियसली टेम्परेचर बढ़ा, टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो डिक्रीज होगा, लेकिन कितना होगा, ये टू मिली वोल्ट पर टेन डिग्री सेंटीग्रेड क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है। तो इसका मतलब ये point zero zero टू हो जाएगा, राइट। इसी को हम लोग टू मिली वोल्ट बोलेंगे। तो first option will be the correct for this question. Her ten degree centigrade के लिए बैरियर वोल्टेज डिक्रीज हो जाता है पॉइंट जीरो जीरो टू वोल्ट। अगला क्वेश्चन जो हमारा है नाइन्टी एट्थ नंबर का, the depletion layer of a P N junction diode is due to. तो depletion layer of a P N junction diode is due to, तो डिप्लीशन लेयर कब बनता है? देखिए प्योर सेमीकंडक्टर में तो बनता नहीं है। जब हम लोग क्या करते हैं, ये अगर पी और एन है तो इसमें हम लोग इम्प्योरिटी ऐड करते हैं तभी बनता है, राइट। तो वहाँ पे क्या होता है कि हम लोग सीधे सीधे कह सकते हैं कि डोपिंग ऑफ द मटेरियल कब बनेगा, depletion layer of a P N junction diode is due to the doping of the material, okay. और क्या दिया है, reverse biasing of, uh, reverse biasing of junction, forward biasing of the junction, absence of current carrier. तो यहाँ पे दोनों सही है बशर्ते, लेकिन अगर डोपिंग आप किए रहोगे तब होगा, राइट। वैसे रिवर्स बायसिंग में तो आपका डिक्रीज होने लगता है, बट यहाँ पे, आ, यहाँ पे जो बोला जा रहा है कि डोपिंग ऑफ द मटेरियल इसका क्या हो जाना चाहिए, करेक्ट हो जाना चाहिए। दोनों केस में तो बनेगा, but doping of the material इसका करेक्ट होना चाहिए कि जब तक डोपिंग नहीं होगी आपका डिप्लीशन लेयर नहीं बनेगा। बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन होगा, clamping is a process of introducing A N. तो clamping is a process of introducing A N. तो क्लैंपिंग से हम लोग क्या करते हैं, देखिए क्लैंपिंग का मतलब होता है सीधा सीधा कि यहाँ पे अगर आपका कोई सिग्नल ऐसे है, राइट, अल्टरनेटिंग सिग्नल, तो अगर मैं एक सर्किट डायग्राम बनाऊँ क्लैंपिंग का, तो यहाँ पे कैपेसिटर एक लगा होता है और यहाँ पे आपका एक यहाँ पे डायोड लगा होता है और ये आपका रजिस्टर होता है, यहाँ पे आपको आउटपुट लेना होता है, राइट, वी आउटपुट। देखिए पूरा एक्सप्लेन करने में थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, बस मैं इतना बता देता हूँ कि जब आप यहाँ से यहाँ तक जाओगे प्लस माइनस, तो ये क्या होगा, ओपन होगा। ओपन होगा तो जो आपका आउटपुट होगा, देखिए ये ओपन होगा, राइट, तो आपका जो आउटपुट होगा वो क्या होगा, सीधा ये जो वोल्टेज है वहीं का वहीं सीधा यहाँ पे आ जाएगा, तो इतनी दूर तक तो यहीं रहेगा। लेकिन जैसे आप इससे नीचे निकलते हो, मतलब माइनस, अगर सपोज करो ये वी एम है इसका पीक और ये माइनस वी एम है, राइट, तो यहाँ से जब आप नीचे जाओगे तो माइनस वी एम की तरफ जा रहे हो, तो अब जब ये रिवर्स पोलरिटी हो जाएगी, क्योंकि इस नीचे तो साइकिल रिवर्स हो गई, ये प्लस हो गया, तो अब डायोड क्या कर जाएगा, कंडक्ट कर जाएगा और ऐसे करंट फ्लो करेगा और इसको ये प्लस माइनस पे चार्ज कर देगा, मतलब ये वी एम हो जाएगा। तो अब सोचिए कि ये आपका क्या है, माइनस वी एम, मतलब वी इनपुट क्या है आपका, माइनस वी एम, और यहाँ पे प्लस, प्लस वी एम है ये। अगर आप ऐसे सॉल्व करोगे, मतलब ऐसे अगर जा रहे हो आउटपुट पे, तो ये माइनस वी एम आपको दिख रहा है, फिर ये प्लस वी एम दिख रहा है, तो minus V M plus V M ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे तो जीरो हो जाएगा, ऐसे कब तक जीरो रहेगा, जब तक यहाँ पे माइनस वी एम तक आ जाएगा, क्योंकि minus V M plus V M zero हो जाएगा। अब यहाँ से जैसे हम ऊपर उठेंगे, जैसे हम ऊपर उठेंगे, राइट, तो यहाँ से क्या होगा कि माइनस वी एम से अब हम लोग थोड़ा थोड़ा क्या करने जा रहे हैं, ऊपर उठते जा रहे हैं माइनस वी एम से, तो ये भी थोड़ा थोड़ा ऐसे ऊपर उठेगा, राइट, और ये इतने पे चार्ज होकर के क्या हो जाएगा, फिक्स हो जाएगा। इतने पे जब चार्ज होकर फिक्स हो जाएगा तो जैसे ही इसकी साइकिल यहाँ पे आने के बाद बदलेगी, फिर से ऐसे होगा, तो इसकी पोलरिटी ऐसे हो जाएगी प्लस और प्लस, और ये ऑलरेडी चार्ज है तो प्लस और प्लस ये वी एम और ये वी एम मिल करके ये वी एम और ये वी एम टू वी एम हो जाएंगे। तो यहाँ से ऐसे होते होते ये टू वी एम तक जाएगा, राइट, टू वी एम तक जाएगा, और टू वी एम से अगेन फिर ये डिक्रीज होता आएगा, और आप देखोगे कि ऐसी ही साइकिल बनता चला जाएगा, राइट। तो अब आपको सॉरी यहाँ तक नीचे नहीं आएगा, ये यहाँ तक जाएगा, उसके बाद एक सेकेंड, ये यहाँ तक जाएगा, उसके बाद ये ऐसे ऐसे क्या करने लगेगा, यहाँ पे साइकिल रिपीट करने लगेगी स्टेडी स्टेट में। तो आप अगर स्टेडी स्टेट में देखोगे तो ये एक डीसी लेवल तक क्या हो चुका होगा, अप हो चुका होगा। जैसे ये अभी तक वीएम पे था, यहाँ पे वीएम है आपका, और ये आपका यहाँ पे आते आते टू वीएम हो गया, तो एक डीसी लेवल ये क्या हो चुका है, अप हो चुका है। तो क्लिपर सॉरी क्लैंपिंग जो होता है, इसका काम क्या होता है कि आपके सिग्नल को एक डीसी लेवल अप कर देना। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा DC level into an AC signal, मतलब clamping is a process of introducing a DC level. देखिए एक डीसी लेवल इंट्रोड्यूस कर दिया कि नहीं, एक एसी सिग्नल को, ये एसी सिग्नल था, तो जो फर्स्ट ऑप्शन होगा वो क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट हो जाएगा कि ये किसी भी एसी सिग्नल को एक डीसी लेवल पे क्या कर देता है, क्लैंप कर देता है। तो आई होप कि आपको समझ में आया होगा। ये जो अगला क्वेश्चन हमारा है, ये लास्ट क्वेश्चन है हमारा, और ये लास्ट क्या है, ये पूरे पेपर का लास्ट क्वेश्चन है। तो चलिए देख लेते हैं जल्दी से। The random motion of free electrons and holes due to thermal agitation is called. तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, डिफ्यूज़न बोलते हैं। यहाँ पे अगर हम पी एन जंक्शन का एग्जाम्पल ले, राइट, तो random motion of free electrons, जैसे यहाँ पे, अ, क्या होता है, होल्स होते हैं और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो इनका जो मोशन है, मतलब पी का, अ, पॉजिटिव का इस साइड में और नेगेटिव वाले का इस साइड में, राइट, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, डिफ्यू-, अ, डिफ्यूज़न प्रोसेस बोलते हैं। इसकी वजह से यहाँ पे एक डिप्लीशन लेयर बन जाता है, राइट। तो यहाँ पे कब ऐसा होता है, जब इसको हम लोग थर्मली एजिटेट करते हैं तब, तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, डिफ्यूज़न। तो random motion of free electrons and holes due to thermal agitation is called diffusion, right. So I hope कि आपको ये जितना भी मैंने आपको कराया वो आपको समझ में आया होगा। जहाँ भी आपको दिक्कत लगा होगा, मैं आपसे बार-बार बोलता हूँ कि आप कुछ पूछा करो, या फिर आप नहीं समझ में आया तो वीडियो को डिसलाइक कर दिया करो, या कुछ भी किया करो, लेकिन किया करो, राइट। तो चलिए फिर मिलते हैं आपको इसी तरह के अगले वीडियोज़ में। तब तक के लिए thank you, tata, bye bye.